ये कहना गलत नहीं होगा कि शुगर का इलाज आप डेढ़ घंटे में कर देते हैं।
जी अल्हम्दुलिल्लाह, जिसको शुगर होगी उसका इलाज नहीं है, लेकिन अब ये इलाज मुमकिन है, ये एक रेवोल्यूशन है।
आपने सर टाइप टू diabetes के पेशेंट्स को इंसुलिन से भी हटा दिया, वो मेडिसिन भी नहीं ले रहे।
जी मेडिसिन भी नहीं ले रहे। ये तरीका इलाज अब वर्ल्ड वाइड रिकग्नाइज्ड ट्रीटमेंट है।
लबलबे को ट्रांसप्लांट कर दिया जाए तो टाइप वन भी ठीक हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं maherzishan, आप देख रहे हैं बानवे न्यूज़ डिजिटल। diabetes यानी कि शुगर, ये वो बीमारी है जिसने पूरी दुनिया को जकड़ के रखा हुआ है। I D F की रिपोर्ट के मुताबिक pakistan की तीस पॉइंट आठ परसेंट पॉपुलेशन इसका शिकार है, जिसका सीधा सीधा मतलब तकरीबन साढ़े सात करोड़ लोग बनता है। diabetes को कंट्रोल किया जाता है, इसको इंसुलिन से कंट्रोल किया जाता है, इसको डिफरेंट रेमेडीज़ के साथ कंट्रोल किया जाता है, इसको डिफरेंट मेडिकेशन के साथ कंट्रोल किया जाता है, मगर इसका कोई मुकम्मल इलाज नहीं है। मगर मैं आज आपकी मुलाकात डॉक्टर मोहसिन गिलानी से करवाता हूं, जिन्होंने इसका मुकम्मल इलाज किया है। मुझे बताइएगा कि diabetes, आपको पता है कि आप डेली पेशेंट्स देखते हैं, तो इसका मुकम्मल इलाज जो आपने मुझे बात बताई है, ये नया मेथड आपने मुझे बताया, ये क्या चीज़ है?
देखें ज़ीशान, पहले तो टाइप टू diabetes को समझना ज़रूरी है। diabetes एक शुगर की बीमारी होती है जिसमें शुगर के लेवल बढ़ जाते हैं। अच्छा, इसमें टाइप टू diabetes के बारे में बात करेंगे। वो टाइप टू diabetes है, इसमें इंसुलिन का बनने का इशू नहीं होता। आम तौर पे जो पेशेंट हमारे पास आते हैं उनका भी यही कॉन्सेप्ट है, ओवरऑल कम्युनिटी जो लोकल कम्युनिटी उनका भी यही कॉन्सेप्ट है कि इसमें लुबलुबे का प्रॉब्लम होता है। लेकिन टाइप टू diabetes में लुबलुबे का प्रॉब्लम ही नहीं होता, लुबलुबा इंसुलिन बना रहा होता है, लेकिन इंसुलिन काम नहीं कर पाती। अब जब इंसुलिन काम नहीं कर पाती तो पेनक्रियाज या लुबलुबे के सेल्स को ज़्यादा काम करना पड़ता है और एक ख़ास कैपेसिटी के बाद वो थक के डाई आउट होने शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से शुगर जो टाइप टू होती है वो अल्टीमेटली type one की तरह की ही हो जाती है। तो इसको आम अल्फाज में अगर कहें कि इलाज के हवाले से अगर टाइप टू diabetes का हम बर वक्त इलाज कर लें और वो फैक्टर्स, वो वजूहात जिस्म से ख़त्म कर दें तो इसका इलाज मुमकिन है। और काफ़ी पेशेंट, जितने भी मैंने काफ़ी पेशेंट अब हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, वो ना ही इंसुलिन ले रहे हैं और ना ही अपनी अद्वियात लेनी पड़ रही हैं उनको।
यानी कि आपने सर टाइप टू diabetes के पेशेंट्स को इंसुलिन से भी हटा दिया, वो मेडिसिन भी नहीं ले रहे।
जी मेडिसिन भी नहीं ले रहे, बिल्कुल मेडिसिन नहीं ले रहे। अच्छा, एक चीज़ मैं ज़रूर दोबारा हर अपने प्रोग्राम में मेंशन करता हूँ कि ये तरीका इलाज अब वर्ल्ड वाइड रिकग्नाइज्ड ट्रीटमेंट है, जिसको metabolicsurgery या laparoscopic surgery for type two diabetes कहा जाता है। ठीक है, इस इसमें होता ये है कि छोटे सुराख के साथ प्रोसीजर करते हैं, जिसमें वो फैक्टर जो मैंने बताया जो इंसुलिन के ख़िलाफ़ काम कर रहे हो तो उसको ख़त्म कर देते हैं। वो क्या फैक्टर्स हैं इसको समझना ज़रूरी है ताकि आपको ईज़िली फिर समझ आ जाएगा। एक होता है मोटापा। मोटापा एक जिस्मानी ओवरऑल मोटापा होता है। दूसरा मोटापा वो होता है जिसको सेंट्रल ओबेसिटी कहते हैं। सेंट्रल ओबेसिटी क्या है? जो पेट के ऊपर की चर्बी है, जो वेस्ट के अंदर की चर्बी, वेस्ट के ऊपर की चर्बी है, या आंतों के अंदर चर्बी होती है, लीवर इन डायबिटिक पेशेंट्स के काफ़ी हैवी, जिसको फैटी लीवर कहते हैं, जिसमें चर्बी चढ़ी होती है। तो एक ये चर्बी है जो कि इंसुलिन को काम नहीं करने देती। दूसरा, हमारी छोटी आंत रतूबत बनाती है जिसको हार्मोन्स कहते हैं, इनक्रेटिन हार्मोन्स हैं, वो उसका लेवल इन डायबिटिक पेशेंट्स में कम होता चला जाता है। तो होता ये है कि हम इंसुलिन तो देते रहते हैं, टैबलेट्स भी देते रहते हैं, लेकिन वो फैक्टर अपनी जगह पे मौजूद होता है। इस वजह से इन पेशेंट्स में ट्रीट करना या diabetes को कंट्रोल करना वो मुमकिन नहीं होता। तो इस वजह से पहले जो आपने बात की कि इसका इलाज नहीं है, पहले हम यही सुना करते थे कि जी टाइप जो जिसको शुगर होगी उसका इलाज नहीं है, लेकिन अब ये इलाज मुमकिन है अगर हम उस पैनक्रियाज के उस लेवल पे काम करें जब वो अब अभी बचा हुआ है, काफ़ी हद तक काम कर रहा है, तो हम अगर ये फैक्टर्स दूर कर देते हैं एक की होल सर्जरी के साथ, छोटे सुराख की सर्जरी के साथ, तो ये एक रेवोल्यूशन है in the field of surgery.
Sir, ये मेथड pakistan में फाइंड आउट किया है आपने या किसी और मुल्क में जाके किया?
नहीं, ये मेथड जो है ये तकरीबन इसकी हिस्ट्री बीस साल पुरानी है। पहला जो ऑपरेशन हुआ टाइप टू diabetes का वो अठारह से बीस साल पहले हुआ, और ये अब एक वेल रिकग्नाइज्ड ट्रीटमेंट है सारी दुनिया में, अमेरिका में, यूरोप में, इंडिया में बहुत ज़्यादा हो रहा है, टर्की में बहुत ज़्यादा हो रहा है। और ये इसकी मैंने ट्रेनिंग ली थी अमेरिका में, बॉस्टन से, अमेरिकन कॉलेज ऑफ सर्जन्स की, और साथ में जो सबसे बेस्ट सेंटर है फॉर एडवांस लेप्रोस्कोपिक सर्जरी वो है बेल्जियम में, ठीक है। तो वहाँ से मैंने फेलोशिप की इसके लिए, और यहाँ पे pakistan में आके हमने तकरीबन दो साल हो गए जब इसका हमने बाकायदा ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया। काफ़ी पेशेंट्स हैं जिनके हमारे पास रिव्यूज़ भी हैं, जो अब डेढ़ साल पहले जिसका ऑपरेशन किया वो इस वक्त सऊदी अरेबिया में था, लास्ट टाइम आया था, तो ये वो कोई दवाई नहीं ले रहे, ना इंसुलिन ले रहे हैं, ना टैबलेट ले रहे हैं।
तो सर बीस साल लगा दिए medical फील्ड ने इसको एक्सेप्ट करते हुए कि इस मेथड से इंसान ठीक हो जाता है, और अब अब जाके उन्होंने मतलब बीस साल ज़ाया नहीं किए, बीस साल पहले नहीं पता चला उन्हें।
जी बिल्कुल, बीस साल पहले पता चला उनको कि ये पेशेंट जो जिनका हमने मोटापे का ऑपरेशन किया, बेसिकली जो बेरियाट्रिक सर्जरी या मोटापे की सर्जरी से ये चीज़ जो है diabetes, जो टाइप टू diabetes की सर्जरी का पता चला।
यानी कि ये ये सर्जरी भी एक्सीडेंटली मिली है हमें।
ये भी एक्सीडेंटली मिली बिल्कुल। जब उन्होंने मोटापे की सर्जरी का ऑपरेशन किया तो मोटे बंदे जो कि शुगर थी उसको, उन्होंने देखा कि इसका मोटापा तो ठीक हुआ जाके छः महीने में या आठ महीने में, लेकिन इसकी शुगर लो होना शुरू हो गई, अब इसको इंसुलिन की ज़रूरत नहीं है, अब इसको टैबलेट की ज़रूरत नहीं है। तो फिर उन्होंने ये सोचा कि ये कोई ऐसी चीज़ है जो कि हमने मोटापे की सर्जरी में जो कि ये शुगर कंट्रोल कर लेती है। जब उस पर फिर उन्होंने रिसर्च करना शुरू की और सारा एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे किया, फिर डेटा कलेक्ट किया, फिर उसके रिजल्ट्स दिए, फिर डिफरेंट जगहों पे डिस्कशन हुई, तो इसको इवॉल्व होते होते अब ये इस स्टेज पे एक वेल रिकग्नाइज, इसीलिए जो भी हमारी सोसाइटी है, जिस तरह American College of Surgeons of Bariatric and Metabolic Surgery A S M B S है, इसी तरह जो हमारी पाकिस्तान की सोसाइटी है उसको B P S M B S, Pakistan Society of Bariatric and Metabolic Surgery। तो ये जो metabolicsurgery है basically this is for type two diabetes।
Sir, ये इस सर्जरी के अंदर कॉम्प्लिकेशंस कितनी होती हैं?
देखिए, कॉम्प्लिकेशंस तो है वो रिलेटिवली सेफ सर्जरी है।
ये पेनफुल होता है, ये कितनी देर की सर्जरी होती है, इसका आ, क्या तरीक़ाकार है?
देखिए, ये है मिनिमल इन्वेसिव सर्जरी, छोटे सुराख के साथ, पेन इसमें ना होने के बराबर होती है क्योंकि इसमें बड़े कट हम नहीं लगाते, कोई एक्स्ट्रा औज़ार या इंस्ट्रूमेंट जिस्म के अंदर दाखिल नहीं करते।
सो सर, कितनी देर में, जैसे let's suppose आज एक पेशेंट ने करवाया है, आज की डेट में उसने ऑपरेशन करवा लिया अपना ये लबलबे का, और उसके बाद वो कितने दिनों में इस काबिल होगा कि वो अपने घर चला जाए?
दूसरे दिन पेशेंट अपने घर चल के अपने नॉर्मल हालत में पहुंच जाता है अल्हम्दुलिल्लाह।
यानी कि शुगर का इलाज जो आपका ऑपरेशन होता है, जो ये आप ऑपरेट करते हैं, ये कुछ घंटों में होता होगा।
ये इसमें तकरीबन कोई नब्बे मिनट्स, डेढ़ घंटा डेढ़ घंटा या किसी में दो घंटे का प्रोसीजर है ये।
तो ये कहना, बाकी तो जो प्रिकॉशंस हैं वो तो ठीक हैं, मगर ये कहना गलत नहीं होगा कि शुगर का इलाज आप डेढ़ घंटे में कर देते हैं।
जी अल्हम्दुलिल्लाह।
सर, ये जो आपने पहली सर्जरी पाकिस्तान में कब की थी?
ये पहली सर्जरी दो साल पहले।
तो सर, दो साल पहले जब आपने सर्जरी की पहली दफ़ा पाकिस्तान में, तो जो आपका पेशेंट था वो माना कैसे?
अभी तक भी ऐसे ही है, कई पेशेंट आते हैं कहते हैं जी, वो कहते हैं टाइप टू शुगर की तो ऑपरेशन ही नहीं है, तो वैसी खाम ऐसी बात है।
डॉक्टर कहानियाँ बना रहे हैं।
हाँ, तो वो पेशेंट थे जो मियाँ बीवी आए थे दोनों इकट्ठे, ठीक है, थे पाकिस्तानी लेकिन बाहर रहते थे। बीवी की शुगर बहुत ज़्यादा बुरी नहीं थी, मियाँ की बहुत ज़्यादा बुरी कंडीशन थी। तो वो आए थे कि हम बड़े अजीरन हैं, हमने अपना जो है ना ऑपरेशन कराना चाहते हैं इसका, हमने सुना है कि metabolicsurgery हो रही है, वहाँ पे वो अफोर्ड नहीं कर पाते, तो यहाँ पे ज़रा हमने बहुत ही मुनासिब दामों पे उनका ऑपरेशन किया, कम उस पर, और अल्हम्दुलिल्लाह वो एक महीना यहाँ पे रहे और एक महीने के अंदर अंदर उनकी जो इंसुलिन, आप मैं आपको मैं बताऊँ कि एक सौ दस यूनिट्स लगा रहे थे वो, और एक सौ दस यूनिट शाम में और साथ में टैबलेट्स भी। तो एक माह बाद उनकी रिक्वायरमेंट जो थी चार यूनिट्स पे आ गई थी, पाँच यूनिट
चार यूनिट, एक सौ दस यूनिट दिन में और एक सौ दस यूनिट वो शाम में ले रहे हैं, यानी कि दो सौ बीस यूनिट वो पर डे इंसुलिन ले रहे थे, और फिर बाद में वो मेडिसिन भी अलग से खा रहे थे, डिफरेंट जो टैबलेट्स आती हैं। तो सर्जरी के बाद वो चार यूनिट्स पे आ गए।
एक महीने में चार यूनिट्स पे आ गए थे। और उनकी जो H B A one C जब आए थे वो हमारे पास, तो उस वक्त उसका लेवल दस या ग्यारह पे था, जो कि छः अशारिया चार से कम कम होना चाहिए, ठीक है। और जब वो दोबारा हमारे पास आए तकरीबन कोई छः महीने के बाद, जो पहला उनका विज़िट था, क्योंकि बाहर रहते थे, तो उनकी जो H B A one C वो थी वो फाइव पॉइंट सेवन थी। देखें, ये ऐसी ट्रीटमेंट है जो कि एक तरह का सदका जारी है।
आप अपने हाथ से कितने लोगों की सर्जरीज कर चुके हैं?
इस वक्त तकरीबन कोई टू फिफ्टी पेशेंट्स मेरे हो गए, ढाई सौ पेशेंट।
मतलब दो साल में आपने ढाई सौ पेशेंट्स की सर्जरी की है और वो माशाल्लाह सब के सब सेहतयाब हो गए हैं।
जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की मेहरबानी से। उनका बाकायदा रिकॉर्ड है, उनके कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं, उनके फीडबैक्स हैं।
देख लें, हमने कोई एक आध को बीच में से रैंडमली चेक कर लेना है।
एनी कोई भी चेक करें, any time any time check करें, उनको कॉन्टैक्ट नंबर्स आपको मिलेंगे, उनसे मशवरा करें। अभी रिसेंटली मैंने एक ही फैमिली के पांच ऑपरेशन किए, क्योंकि एक ठीक हुआ, उसने फिर अपने भाई को भेजा, फिर अपने एक रिलेटिव को भेजा, फिर अपने रिलेटिव को भेजा, तो एक ही फैमिली के वो फैसलाबाद से बिलोंग करते हैं, उनकी एक ही फैमिली के पांच पेशेंट किए मैंने अभी।
तो सर ये सर्जरी के अलावा कोई और मेथड नहीं है जिससे आप शुगर को कहीं कंट्रोल हो जाए? क्योंकि अब तो शुगर आपकी बात मानती होगी ना सर, क्योंकि अब शुगर को पता है आपने आपने ऑपरेशन करके बाहर निकाल दिया।
शुगर बात ज़रूर मानती है अगर हम उसकी बात मानना शुरू कर दें तो ठीक है। वो कहती है कि कम से कम खाना खाएं, एक टाइम पेट भर के ना खाएं, नींद अपनी पूरी करें, कोल्ड ड्रिंक्स ना पिएं, फजी ड्रिंक्स फिजी फिजी ड्रिंक्स जो हैं और बेकरी प्रोडक्ट्स कम से कम लें, अपनी एक्सरसाइज करें। अगर हम ये शुगर की बातें मानेंगी तो वो भी हमें मान लेगी।
शुगर के मरीज़ के लिए एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि the moment उसको शुगर हो जाती है तो उसके बाद उसकी बॉडी के अंदर और मसले मसाइल भी शुरू हो जाते हैं। तो मुझे काइंडली आप ये बता सकते हैं कि शुगर किस किस पॉइंट पे इंसान को अफेक्ट करती है?
बिनाई बिनाई ख़त्म होना शुरू हो जाती है। बाद कई पेशेंट आते हैं जिनकी बिनाई ख़त्म हो जाती है शुगर की वजह से। हार्ट की डिजीज़ेस, दिल की खून की शरियानें बंद होना शुरू हो जाती हैं, बाईपास की तरफ जाना पड़ जाता है, किडनीज़ के डैमेज होना, किडनी फेलियर की तरफ पेशेंट चले जाते हैं, ठीक है। और उसमें पता ही नहीं चलता पहले शुरू में, और पता चलता है कि जो जिसमें दर्द हुआ, वेट गिरना शुरू हो गया, रंग रंगत तब्दील होना शुरू हो गई, टेस्ट कराया तो किडनी फेलियर है, ठीक है। और इसके साथ साथ बाकी नसें कमज़ोर हो जाती हैं, टांगों की शरियानें, बीइंग अ सर्जन हम कई बड़ा ही अफसोसनाक चीज़ें होती हैं कि उनकी टांगें काटनी पड़ती हैं। ये वो पेचीदगी हैं जिससे बचा जा सकता है। जो अच्छी बात है बताने वाली वो ये है कि ये इन चीज़ों से बचा जा सकता है अगर हम शुगर को कंट्रोल कर लें अपने सेहत के बारे में। मेरा ये पक्का ईमान है कि ईमान एक सबसे बड़ी नेमत होती है, ईमान की नेमत के बाद सबसे बड़ी नेमत सेहत है। तो अगर हम अपनी सेहत का ध्यान रखें और ख़ास तौर पर मोटापा और शुगर, ये अब पेंडेमिक है रियल। कोविड आया था वो चला गया, इस तरह की कई बीमारियां आई जो ख़त्म हो गई, टी बी थी किसी टाइम पे, प्लेग था, चीज़ें आती हैं ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन शुगर और मोटापा दो ऐसी बीमारियां हैं जिसने पूरी दुनिया को लपेट में ले लिया हुआ है।
इसी के साथ Maher Zishan को दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।